तो आप गूगल प्ले स्टोर पर जाके MPPariksha का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर दोस्तों आप VYAPAM परीक्षाओं के लिए पचास हज़ार से ज़्यादा निःशुल्क प्रश्न पत्र, इसी के साथ साथ दोस्तों आप शिक्षक भर्ती वर्ग दो का विषयों का आपको निःशुल्क तैयारी कराई जाएगी, यानी डेली क्वेश्चन मिलेंगे। इसी के साथ साथ वर्ग दो की दोस्तों यदि आपको टेस्ट सीरीज अच्छी लगती है तो आप पचास परसेंट छूट के साथ खरीद सकते हैं। इसी के साथ साथ RAILWAY आरपीएफ एसआई की भी तैयारी कराई जा रही है। तो दोस्तों यदि आप हमारा ये कूपन कोड डालते हैं जो कि तीस नवंबर तक वैलिड है, तो आप दोस्तों पचास परसेंट छूट के साथ लगभग एक सौ पंद्रह रुपीज़ में खरीद सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहां जाके जुड़ सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों आप अनअकैडमी का ऐप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर दोस्तों आप प्रमोद राणा सर्च करके हमारे साथ जुड़ भी सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप सर्च करेंगे ये वाली प्रोफाइल खुल जाएगी और जल्दी से दोस्तों फॉलो बटन पर क्लिक कर लीजिए तो आप मैसेज भी कर पाएंगे यदि आपको कोई क्वेरी है। दोस्तों वहां पर आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे और सभी की पीडीएफ फाइल भी बिल्कुल फ्री में प्राप्त हो जाएगी। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहां जाके जुड़ सकते हैं और डेमो के माध्यम से देख सकते हैं किस तरह पढ़ाया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। देख सकते हैं उत्तर मध्य RAILWAY इलाहाबाद में ये वैकेंसी निकली है दिनांक सोलह ग्यारह दो हज़ार अठारह को। अब देख सकते हैं दोस्तों झांसी मंडल में अप्रेंटिस एक्ट 1961 के अंतर्गत वर्ष 2018-19 के लिए एक्ट प्रशिक्षुओं हेतु ये सूचना है। तो आप देख सकते हैं 446 सीटों हेतु रेलवे बोर्ड के पत्र संख्या में ये बताया गया। व्यवसाय या ट्रेड सीटों की संख्या देख लीजिए, विकलांग सीटों की संख्या यानी दिव्यांग सीटों की संख्या होनी चाहिए, जिसमें फिटर है, वेल्डर है, मैकेनिक है, मशीनिस्ट है, पेंटर है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन है, लोहार या ब्लैक स्मिथ है। जिसमें देख सकते हैं सामान्य में टोटल दोस्तों 223 वैकेंसी है। आ, ये अन्य पिछड़ा वर्ग में 120, एससी में 69, एसटी में 34, टोटल 446 वैकेंसी है। ये आप देख सकते हैं और यहाँ पर भी बताई गई है दिव्यांगों के लिए। और आप देख सकते हैं ये एक वर्ष की यह अवधि है। अब देखिए रेलवे बोर्ड के पत्रक के अनुसार दिनांक सत्रह छः दो हज़ार ग्यारह के अनुसार ये बताया गया, मतलब अनुसूचित जाति में कितने परसेंट किस अनुसार आरक्षण मिलेगा ये अच्छे से बताया गया है। अब इसी के साथ साथ दोस्तों ये देख लीजिए, प्रत्येक उम्मीदवार को आवेदन करने से पहले वेबसाइट ये दे रखी है, इस पर पंजीकरण करना आवश्यक है। पंजीकरण उपरांत दोस्तों मंडल रेलवे प्रबंधक कार्यालय झांसी को दी गई रिक्तियों हेतु संबंधित प्रोफार्मा में आवेदन करें तथा आवश्यक प्रमाण पत्र अपलोड करें। प्राप्त पंजीकरण संख्या का एक प्रिंट भी इस कार्यालय को आवेदन पत्र के साथ भेजें, अन्यथा उम्मीदवारी निरस्त कर दी जाएगी। <clears throat> पंजीकरण करने की प्रक्रिया संबंधित जानकारी वेबसाइट के दाईं तरफ एफएक्यू द्वारा ली जा सकती है। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं प्रशिक्षण अवधि एवं आयु सीमा दे रखी है। दोस्तों दिनांक सत्रह बारह दो हज़ार अठारह को उम्मीदवार पंद्रह वर्ष की आयु पूर्ण होनी चाहिए तथा चौबीस वर्ष की आयु पूर्ण नहीं होनी चाहिए और, और उसमें भी छूट दे रखी है। अब शैक्षणिक योग्यता देख लीजिए दोस्तों, मान्यता प्राप्त संस्थान से दसवीं या समकक्ष में न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ उत्तीर्ण होना तथा एनसीवीटी या एससीवीटी से संबंध संबंधित ट्रेड में आईटीआई पास प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है और इसके द्वारा जारी प्रमाण पत्र आवश्यक है। प्राचार्य द्वारा जारी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा, ये आप देख सकते हैं। और फीस कितनी है? आवेदन शुल्क ओनली हंड्रेड रुपीज़ है। आवेदन तथा बुलावा पत्र दिए गए फॉर्मेट के अनुसार ए फोर सीट पर बॉल पॉइंट पेन से उम्मीदवार द्वारा अपनी हैंडराइटिंग में भरकर केवल साधारण या रजिस्टर्ड डाक से ही निम्न पते पर भेजें। तो दोस्तों आप इस पते पर भेज सकते हैं: मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय, कार्मिक विभाग, प्राप्त एवं प्रेषण अनुभाग, उत्तर मध्य RAILWAY, झांसी, पिन कोड ये हो जाएगा। और दोस्तों आप इंपॉर्टेंट जानकारी देख सकते हैं, अंतिम तिथि देख लीजिए। इस कार्यालय में पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से पूर्ण आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि सत्रह बारह दो हज़ार अठारह यानी सत्रह दिसंबर दो हज़ार अठारह शाम को ये बता रखी है और आप ये देख सकते हैं। आवेदन करने समय बरतने वाली सावधानियां, ये इतनी इंपॉर्टेंट जानकारी नहीं है। तो दोस्तों आप स्वयं देख सकते हैं कि आपके लिए सुनहरा मौका है यदि आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और ये FORM भी बताया गया, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक भी दे दूंगा। तो आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब वीडियो को जल्दी से लाइक और शेयर जरूर कर दें। तो thank you friends, जय हिंद, जय भारत।